वेलकम फ्रेंद्स, वेलकम टू रुपेश जोतिस चैनल, आज मैं आप लोगों को न्यूम्रो स्कोप कैसे बनाते हैं, यानि लोसु कुंडली भी आप उसको बोल सकते हो, कैसे बनाएंगे किसी डेट ऑफ बर्च से, यह मैं आपको सिखाऊंगा, इससे पहले फिर आपको रि सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इस तरह ता कि मुझे भी होसला मिले और मैं इंकरेज्ट हो कि आपके लिए और वीडियो बनाऊं, तो ठीक है फ्रेंड्स, आते हैं अपने डिसकॉशन पर, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक नियूम्रो स्कोप बना लेता ठीक है, सेंटर वाला 5 है, एक 2 है, 8 है, 258 अर्थ ऐलिमेंट है, इस तरह से आपको ध्यान भी रहेगा, 1 वाटर ऐलिमेंट है, 9 फायर ऐलिमेंट है, यह वूद ऐलिमेंट है, 4, अब यहाँ पर मेटल ऐलिमेंट से, नमबर 7 और 6, तो यह हमारा लोसु ग्रेड है, अब मान लिजे मैं कोई एक डेट अफ बर्थ, पर एक्जामपल कुछ भी डेट अफ बर्थ लेता हूँ, पर एक्जामपल, चलिए 5 माई 1985 लिया, ठीक है, एक किसी का भी डेट अफ बर्थ नहीं है, जस्त इमाजिन किया मैं, और इसमें ले रहा हूँ, तो इसमें देखें, कैसे हम लोग यह लोसु ग्रेड को फिल करेंगे, यह नमबर 5 जो है, इसको बेसिक नमबर बोलते हैं, बेसिक नमबर, कहीं कहीं इसको, ड्राइवर नमबर भी बोलते हैं, ठीक है, आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे ड्राइवर को चलिए, बेसिक को B से दिखाते हैं, ड्राइवर को D से दिखाते हैं, कन्फ्यूज नहीं है, यह दोनों एक चीज है, कोई एक लिखते हैं, चलिए D मान लेते हैं, तो हमारा बेसिक नंबर या ड्राइवर नंबर हो गया फाइव अब हमें क्या फाइंड आउट करना है एक होता है डेस्टिनी नंबर इसको कंड़क्टर नंबर भी बोल सकते हैं कंड़क्टर इसको मैं चले सी से दिखाता हूं ठीक है अब ये कंड़क्टर नंबर कैसे निकालेंगे तो इसके लिए सी निकालने के लिए है जितना आपके डेट ओव बर्त में ये नंबर है सभी को आड़ कर देंगे 5 प्लस 5 प्लस 1 985 सबको आड़ कर दीजे 5 5 अब इसको भी आड़ करके हम सिंगल डिजट में लाएंगे तो देखे 1 प्लस 9 10 10 10 प्लस 8 18 18 प्लस 5 कितना हो गया 23 हो गया अब हो गया 5 प्लस 5 प्लस 5 इस जो 23 था इसको भी मैंने सिंगल डिजट बना दिया तो ये टोटल हो गया 15 तो इसको हम लिखेंगे 15 ना फिर इसको सिंगल डिजट में convert कर देंगे तो 1 plus 5 which is equal to 6 तो इसका conductor क्या हो गया 6 इसको यह हमारा basic number है और driver number यह destiny number है और conductor number भी बोल सकते हैं तो इस तरह से इसका हो गया 5 and 6 यह मैंने reference के लिए आप के लिए बनाया है आप simple क्या करेंगे इस डेस्टर से मैं थोड़ा space बनाता हूँ ताक कि आपको देखे आपके reference के लिए मैं इसको रहने देता हूँ और इसको delete कर देता हूँ अब इस date of birth का हम numeroscope बनाएंगे या लोसू कुणली बोलिए या लोसू grid बोलिए देखे मैं वैसा square एक बना दे रहा हूँ पहले ठीक है और उसके अंदर में नो खाने मैंने बना दिये अब इस जो date of birth जो imaginary date of birth मैंने लिया है इसमें आप देखे इसमें number 5 है और driver का number भी 5 है 5 यहाँ देखे काहाँ पे है center का number है तो यह 5 यहाँ पे आगे एक बार अब इसके month में भी देख रहे हैं कि 5 है तो यह 5 हमें फिर यहाँ लिखना पड़ेगा center में एक और बार 5 लिख दिया हमने अब यह number 1 है 1 देखे कहाँ पे बाठा हुआ है लोसू ग्रिड में reference वाले में यहाँ पे है तो 1 यहाँ पे हमने डाल दिया अब इदर 9 आ रहा है इसका तो 9 यहाँ पे बाठता है 5 के उपर इदर 9 बठा दिये यहाँ पे नमबर 8 है इसके date of birth में तो 8 देखे कहाँ पे जा रहा है इस जगह तो यहाँ पे 8 बैठ गया फिर से हम लोग देख रहे है कि इस date of birth में 5 आया है तो एक और 5a बठा देंगे ठीक है यहाँ तक आप समझ गए 9 555 18 अब देखे इनका conductor नमबर 6 है ठीक है तो 6 देखे यहाँ पे है तो एक conductor नमबर 6 भी अब हम यहाँ डाल देंगे तो इस तरह से अब यह देखे इस फाइब यह जो फाइब ड्राइवर वाला यह फाइब भी यहाँ के बैठा हुआ है और फिर यह मन्थ का फाइब है अब देखे यहाँ पे एक लॉजिक है इसके बाद यह निम्रेस को बनने के बाद अफ्कूर्स जैसे कि हम लोग analyze कर सकत हैं आप देखेंगे कि बहुत सारा इसके boxes खाली है तो इस सब बॉक्स खाली होने से क्या impact हो सकता है इनके life में या क्या-क्या characteristics missing होगा इनका यह हम लोग बाद में analyze करेंगे और जैसा हमने बताया थे previous video में देखे 951 का योग भी बन रहा है इनके लिए तो ऐसे लोग काफी successful रहेंगे जैसा मैंने बताया है प्लस 816 भी आप देख रहे होंगे इसका भी इनका यह पूरा हो रहा है जो कि practical लोगों का number है तो hopefully एक clear होगा एक और date of birth में example लेता हूँ और उसका फिर लोसु ग्रिट बना देंगे तो आपको साइद फिर clearly समझ में आ जाएगा मैं erase कर देता हूँ एक second date of birth लेते हैं यह भी imaginary मैं किसी का लेन नहीं रहा हूँ 22nd January 1982 एक imaginary number है मैंने यह date of birth किसी का भी नहीं लिया है किसी का reference नहीं है इसमें देखिए जो सिखाये थे जैसे basic number कैसे निकालेंगे तो यहाँ इसलिए मैंने example लिया था कि आपको clear हो जाए basic number में देखिए हम लोग क्या करेंगे अब यह दो number है इन दोनों को add कर देंगे 2 plus 2 को add कर दीजे तो यह हो जाएगा 4 तो इनका basic number हो गया 4 अब इनका हमें क्या निकालना है conductor और destiny number निकालना है इस basic को हमने बोला था D से दिखाओ या B से दिखाओ प्लस conductor number है जिसको हम destiny number भी बोलते हैं उसके लिए हम सबको add करेंगे means 2 2 plus 1 plus 1 9 82 82 2 2 add होके 4 हो गया single digit में convert कर देंगे यह already single digit है तो यह 1 हो गया अब इसको भी add करेंगे तो 9 plus 1 10 10 plus 8 18 18 plus 2 20 अब यह आप इसको यहाँ पर add कर सकते हैं तो 4 plus 1 5 plus 20 25 हो गया अब इसको single digit में convert कर देंगे 2 plus 5 equal to 7 ठीक है यहां तक clear है तो इनका basic number और driver number 4 हो गया और destiny और connector number हो गया 7 4 राहू का number है 7 के तू का number है यह मैंने just example लिया था बाद में कभी हम driver and conductor का combination भी पढ़ेंगे तब आपको बताओंगा कि यह कितना important है लेकिन यह पर देखिए 4 मतलब just imaginary date of birth लिया हुआ था 4 राहू का number है और एक 7 केतू का number है तो एक दूसरे में पूरक हो गया तो इस तरह से इस तरह का combination ने देखिए compatible numbers का combination बनता है तो वो बहुत ही successful रहेगा उसके career में बहुत यह जो दोनों numbers हैं बहुत help करेंगे उसे आगे बढ़ने में अब इनका मैं निम्रो इसको बना के दिखा देता हूं यह reference वाला मैं erase कर नहीं इसके नीचे बना देता हूं आपको यह date of birth मैं erase कर रहा हूं ठीक है और निम्रो इसको पियां पर मना देते हैं इस छोटे से box के अंदर देखिए इनका destiny number 4 है 4 यहां पर आता है इसलिए 4 अब हम लिख देंगे sorry not destiny यह basic number है basic number और driver number 4 है तो 4 हमने यहां पर लिख दिया इनका destiny और conductor number है 7 7 देखिए चार्ट में कहां पर यहां पर यहां पर तो 7 मैं यहां लिख दिया अब देखिए इनका date of birth हमने क्या बोलाता है 22nd 1982 22nd of January 1982 हमने driver और conductor अभी डाला है इस date of birth का अब हम बाकी जो हैं बाकी numbers फिल करेंगे अब देखिए इसमें 2 बार 2 आया है तो हमें 2 बार 2 का box से है तो यहां 2 बार हमने 2 लिख दिया 1 आया है एक बार तो 1 के लिए हमने यहां जगा लिख दिया जो 1 का होता है अब देखिए फिर एक बार 1 आया है तो यहां पर एक बार और 1 रिपीट हो गया अब बचा है 9 number 9 के लिए यह वाला जगा है तो इस box में डाल दिया अब इनके पास बच रहा है 8 and 2 तो 8 का यह जगा रहा देखे दो एक बार और और आ गया तो मुझे लिखना पड़ेगा यानि 3 times 2 हो गया इनके चार्ट में तो हमने सब कुछ डाल दिया यह जो basic और driver number 4 है डाला हुआ है इनका destiny और conductor number 7 है जो यहां डाला हुआ है बाकी numbers जो है इनके double two digit जो है इनके 22 तारीक में इनका जन्म होने के कारण दो बार आ गया है एक भी दो बार रिपीट हो गया month and year के कारण और 1982 का जो 9 है आ गया है और यहां पर 8 डाल दिया हूँ तो इस तरह से इनका numeroscope पूरा बन गया है इसके पात हमें जो है जैसे missing blocks है इसका क्या meaning होता है हम कैसे इसको मतलब जो भी इनके कारण characteristics हमारा miss हो रहा है या फिर कैसे उस number का हम lab उटा सकते हैं इस अब slowly दीरे दीरे बाद में हम लोग सीखेंगे but hopefully मुझे लगता है कि साथ आपको समझ में आ गया होगा कि निम्रो इसको कैसे बनाएंगे किसी के date of birth दिये होने से और भी बहुत सारे चीज़ प्ले करते हैं इसमें जैसे name numbers भी प्ले करता है then personal year ये सब दीरे दीरे आगे बताएंगे अभी मैं confuse नहीं करना चाहता हूँ hopefully आपको समझ में आया होगा तो आप मेरे वीडियो को like करें और channel को जरूर subscribe करें thank you very much thank you for watching this video और फिर मैं इसी तरह next video बनाऊंगा और आपके confusion को भी दूर करूंगा thanks bye bye